subscribe करें हमारे चैनल और साथ ही बजाएं घंटी का बटन ताकि आपको मिल सके हर वीडियो सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी का प्लेन गुजिया। सूजी का प्लेन गुजिया आज हम बनाएँगे दोस्तों। तो इसे आप जब मर्जी जब बना के खा सकते हैं और आप चाहें तो इसे मावा गुजिया भी बना सकते हैं। तो दोस्तों, ये मैं गुजिया बहुत ही अच्छे तरीके से बनाई हूँ, आप सभी को पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो आज भी इसे गांव में बनाया जाता है और आज हम भी हम भी बना रहे हैं। सूजी आप कोई से भी ले सकते हैं, मोटा या पतला। मैदा ले लीजिए और घी मोयन करने के लिए देसी घी चाहिए। मोयन कीजिएगा तो अच्छा बनेगा आपका गुजिया। और जो भी आप चीज़ डालना चाहते हैं, किशमिश, छुहारा, कुछ भी डाल सकते हैं, जो भी आपका मन करे ड्राई फ्रूट में। तो मैं थोड़ा-थोड़ा सब कुछ डालूँगी। चीनी, इलायची का पाउडर और सांचा। सांचा आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। तो देखिए हम मैदा को गून लेते हैं पहले। घी हम पिघला लिए हैं दोस्तों। घी पिघलाने के बाद में इसे मोयन करेंगे हम अच्छा से। तो हमारा जितना भी गुजिया होगा, आप देखे होंगे कि मैं आप सभी को बताती हूँ कि गुजिया बनाने से पहले मोयन अच्छा तरीका से करें, जब भी जाके खास्ता गुजिया बनेगा। तो देखिए हमारा घी गर्म था तो हम उसके ऊपर मैदा डाल दिए हैं। जब ये ठंडा हो गया है तो हाथों से इसे अच्छा से हम मोयन करेंगे। देखिए इस तरीके से, इस तरीके से अच्छा से रगड़ रगड़ के मोयन करना है दोस्तों कि हमारा घी पूरे मैदा में मिक्स हो जाए और हमारा गुजिया बहुत ही खास्ता सॉफ्ट बने, मुंह में जाते ही घुल जाए। तो देखिए दोस्तों हमारा ये बहुत अच्छा मोयन हो चुका है, ये पहचान है। तो आप इस तरीके से इसे पहचान सकते हैं। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए मैदा को गूनिए, गूनते रहिए, थोड़ा पानी डालते रहिए, गूनते रहिए, थोड़ा पानी डालते रहिए और आपको अंदाज़ा लग जाएगा इस तरीके से मैदा गीला नहीं होता है। और अगर आप इकट्ठा पानी डाल देंगे तो मैदा गीला होने का चांस रहता है। तो बस इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैदा कभी भी गूने या आटा कभी भी गूने तो ये छोटा-छोटा ट्रिक को ध्यान में रखें। पेंदा हम काट लिए हैं, ये लोई बड़ा से काट लिए हैं, उसका छोटा-छोटा हम पेंदा काटेंगे। ये देखिए इस तरीके से छोटा-छोटा पेंदा काट लेते हैं।
और इसका हम गोल गोल लोई बना लेते हैं। इसी तरीके से आपको भी करना है दोस्तों सूजी का गुजिया बनाते वक्त। तो देखिए ये हम बेल लेते हैं पूड़ी के साइज़ से थोड़ा बड़ा, क्योंकि हमारा सांचा पे बाहर तक आना चाहिए पूरी। अगर आप सेम साइज़ का बेलेंगे सांचे का तो आपको गुजिया बनाने में होगी प्रॉब्लम, तो थोड़ा बड़ा बेलें। तो इस तरीके से आप बेल के और तैयार कर लें सभी पूड़ी को जितना आपको बनाना हो। सिंपल सूजी का गुजिया। तो हमारे चैनल पे बहुत से गुजिया अपलोड है दोस्तों, आप देख सकते हैं। पेन हम रख लिए हैं, पेन गर्म हो गया, इसमें डालते हैं घी। घी जैसे ही हमारा मेल्ट हो जाएगा हम डालेंगे सूजी। तो पेन हमारा गर्म है, अब फटाफट हम घी डाली दिए हैं, सूजी डाली दिए हैं, अब चला लेते हैं। और इसे हम मीडियम फ्लेम पे या लो मीडियम फ्लेम पे आप इसे लगातार चलाते हुए भून लें। पाँच से छः मिनट भूनिएगा तो आपका ये जो सूजी है बिल्कुल सुनहरा कलर हो जाएगा और बहुत ही अच्छा घी का खुशबू आने लगेगा। तो आपको गैस से उतार देना है। तो मैं इसे लगातार चलाते हुए भून लेती हूँ। तो पाँच से सात मिनट लग जाता है कभी-कभी। तो देखिए हमारा सूजी बहुत अच्छा भून गया है, इसे ठंडा कर लेते हैं दोस्तों। और ठंडा होने के बाद हम इसका फीलिंग रेडी करेंगे सिंपल गुजिया का। तो देखिए हाथों से छूने लायक हो गया है, बिल्कुल ठंडा है। उसके बाद हम इसमें चीनी डाल रहे हैं। आप चीनी ड्राई फ्रूट डाल रहे हैं। ड्राई फ्रूट डालने के बाद मैं चीनी डालूँगी। तो यहाँ पे जो भी ड्राई फ्रूट डालें आप छोटा-छोटा ही डालें, बड़ा-बड़ा ना डालें। बड़ा डालने से ना गुजिया फूटने का चांस रहता है। तो कुछ भी लें, छोटा-छोटा पीस में काट लें और उसके बाद डालें। यहाँ पे मैं चीनी डाल दी हूँ सौ ग्राम, ढाई सौ ग्राम हमारा ये सूजी था। सभी चीज़ों को आपस में मिक्स कर देते हैं। और आपको ये थोड़ा ड्राई लग रहा है, मैंने सूख खुला खुला लग रहा लग रहा है, तो इसमें थोड़ा सा दूध का छींटा मार दीजिए या पानी का छींटा इस तरीके से मार के, और जब आप खाइएगा ना तो ये गिरेगा नहीं। इसमें टेस्ट के लिए यानी कि अच्छा खुशबू आए, हमारे मिठाई जैसा खुशबू आए, इसलिए आप डाल सकते हैं इलायची का पाउडर या सौंफ, जो भी आपको टेस्ट अच्छा लगता हो वो चीज़ का चुनाव कर सकते हैं। मैं इलायची का पाउडर डाल के और अच्छा से मिला दे रही हूँ। अब देखिए सांचे पे हम रख लेंगे एक पूरी को, और यहाँ पे हम पानी रखे हैं किनारे में गिलास में, और डाल लेते हैं सूजी का फीलिंग।
किनारों पे पानी लगाते हुए ध्यान रखेंगे कि हमारा सूजी ऊपर तक ना फैले और जो एक्स्ट्रा मैदा है इसे हम काट के निकाल देंगे। और लीजिए सूजी का हमारा सिंपल गुजिया बनके तैयार है। इस तरीके से हम और बनाते हैं गुजिया। तो देखिए बहुत ही मज़ा आता है दोस्तों इस गुजिया को बनाते वक्त। कोई सा भी गुजिया आप बनाइएगा ना तो आपको बड़ी मज़ा आएगा। तो देखिए इसे बनाने में ना बहुत ही बच्चों को भी मज़ा आता है, लेकिन बच्चे क्या करते हैं ना कि इधर उधर से अच्छा नहीं बनाते हैं, फोड़ देते हैं। तो आप अपने देख रेख में बनाएं गुजिया। तो देखिए हमें तेल नॉर्मल गरम चाहिए और तेल में हम तल लेंगे। आप ते, रिफाइंड तेल में भी तल सकते हैं, घी में भी तल सकते हैं, सरसों तेल में मत तलिएगा। तो देखिए सारा गुजिया को हम डाल लेते हैं तेल में। और ये गुजिया कुछ खास है, आप खुद बोलिएगा जब बनाइएगा ना तो खुद बोलिएगा कितना बार आप खाए होंगे मावा का ना गुजिया, और एक बार सूजी का गुजिया खा के देखिए आपको मज़ा आ जाएगा। धीमी धीमी आंच पे इसे अच्छा से हम तल लेंगे दोनों साइड से सुनहरा होने तक। इस पे सुनहरा कलर आएगा तब तक हम इसे तलेंगे। और देखिए इस तरह का कलर आ जाए तो आप इसे निकाल लें। बिल्कुल खास्ता करारा हो गया है हमारा गुजिया, लग रहा है ना, वाह। तो आप भी दोस्तों इस तरीके का गुजिया बना सकते हैं कभी भी। ये नहीं ज़रूरी है कि होली हो दिवाली हो तभी बनाएं, कभी भी बना सकते हैं और अपने पूरे फैमिली के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो कैसा लगा हमारा ये सूजी गुजिया बताइएगा दोस्तों कमेंट बॉक्स में। और हम रोज़ाना मिलेंगे आपसे एक नए ट्रिक के साथ, नए रेसिपी के साथ। जब तक मिलते हैं हम आपसे, bye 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 bye.